धार्मिक स्थलों पे देखे होंगे या फिर खुद अपने पूजा के लिए घरों में आप फूल यूज़ करते होंगे भगवान में अर्पित करने के लिए, तो वहाँ से जो फूलें निकलती हैं, मतलब है कि एक समय के बाद उसको हटा लिया जाता है या फिर नदी में या फिर और किसी तालाबों में उसे जाके ठंडा कर दिया जाता है या फिर उसको छोड़ दिया जाता है पानी के अंदर। तो उससे क्या होता है ना कि एक चीज़ें जो होती हैं वो हार्मफुल तरीके से वो चीज़ें हो जाती हैं जो कि पर्यावरण के लिए अच्छा नहीं होता। तो उसी चीज़ों को क्या है, हम अपने अगरबत्ती में कन्वर्ट करके उसे यूज़ में ला सकते हैं। और उसे किस तरीके से ला सकते हैं, और एक अच्छा जो हमारे इन्वायरमेंट के लिए काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं, हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है, कोई भी चीज़ मैंने केमिकल लेस नहीं बताया इसमें, सारी चीज़ जो है ऑर्गेनिक पाउडर्स है। तो आज हम नए वर्ष की शुरुआत एक नए वीडियो से करेंगे और जो आज का हमारा वीडियो होगा वो होगा ड्राई फ्लावर Agarbatti formulation के ऊपर। और इस नए वर्ष की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। उम्मीद करता हूं कि ये साल भी पिछले साल की तरह आपका अच्छे से बीते। और इसी के साथ साथ जो है आज हम एक नई दिन की शुरुआत और एक नए समय की शुरुआत हम अपने एक फार्मूलेशन से करेंगे। एक फार्मूलेशन वीडियो जो है मैं आपको आज बताने वाला हूं, वो है हमारा dry flower agarbatti making formulation. मतलब जो सूखे फूलों के द्वारा बनाई जाने वाली जो अगरबत्तियां होती हैं उसका जो प्रीमिक्स पाउडर होता है वो किस तरीके से बनाया जाना चाहिए और उनका एक सटीक एग्जाम्पल क्या होगा और जो पाउडर्स हैं, जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो कितने कितने मात्रा में, कितने कितने रेशियो में होना चाहिए और एक परफेक्ट रेशियो जो है मैं आपको आज बताने वाला हूं। तो टॉपिक में बात करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि ऐसी अगरबत्ती की इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको हमारे channel के थ्रू मिलती रहेंगी। तो channel आप जरूर सब्सक्राइब करके रख लीजिए। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए हम बात करते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। तो जैसे कि आज का हमारा टॉपिक हम लिए हुए हैं ड्राई फ्लावर Agarbatti formulation. तो ड्राई फ्लावर का मीन्स क्या होगा? बाय the way आपने देखा भी होगा कि जो हमारी वेस्टेज फूलें होती हैं, जैसे कि आप कभी धार्मिक स्थलों पे देखे होंगे या फिर खुद अपने पूजा के लिए घरों में आप फूल यूज करते होंगे भगवान में अर्पित करने के लिए, तो वहां से जो फूलें निकलती हैं, मतलब उनका एक समय प्रोसेस होता है कि एक समय के बाद उसको हटा लिया जाता है या फिर नदी में या फिर और किसी तालाबों में उसे जाके ठंडा कर दिया जाता है या फिर उसको छोड़ दिया जाता है पानी के अंदर। तो उससे क्या होता है ना कि एक चीज़ें जो होती हैं वो हार्मफुल तरीके से वो चीज़ें हो जाती हैं जो कि पर्यावरण के लिए अच्छा नहीं होता। तो उसी चीज़ों को क्या है, हम अपने अगरबत्ती में कन्वर्ट करके उसे यूज़ में ला सकते हैं। और उसे किस तरीके से ला सकते हैं, जैसे कि ये हमारे flower dry flower agarbatti formulation है। तो जो फूलें होती हैं उसको ड्राई फॉर्म में लेकर, मतलब उसको सुखाने की एक प्रक्रिया होती है जिसको आप सुखाकर और उसे पाउडर के फॉर्म में लाकर जो चीज़ें अगरबत्ती हो गई, धूप हो गई या फिर पूजा से रिलेटेड जो हमारी सामानें होती हैं अपने उपयोग में ला सकते हैं, ताकि जो पर्यावरण की जो चीज़ें हैं, मतलब एक पर्यावरण के लिए भी ये हार्मफुल ना हो और जो काफ़ी मात्रा में जो वेस्ट फ्लावर निकल निकलते हैं उनका भी एक प्रॉपर यूज़ हो जाए। तो उसके लिए सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी इंग्रेडिएंट्स हैं, जो पाउडर्स हैं, मटेरियल हैं, उनका एक फॉर्मुलेशन मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले हम लेते हैं एक वेस्ट फ्लावर का पाउडर, और ये पाउडर जो है आपका किसी भी तरीके से फूल से हो सकती है, चाहे मैं नाम लूँ तो गेंदे का फूल हो सकता है, गुलाब हो सकती है और काफ़ी सारे जो फूल होते हैं। पर्टिकुलर एक ही फूल का आपको पाउडर लेना है ऐसी बात नहीं, आप किसी भी एनी फ्लावर का पाउडर आप ले सकते हैं। बस ध्यान ये रखना कि वो जो फ्लावर है वो अच्छी तरीके से ग्राइंडिंग की होनी चाहिए, प्रॉपर स्क्रीनिंग की होनी चाहिए, मतलब छन्नी चाहिए। जो आ, मैं एक साइज़ बताता हूँ, जैसे कि 80 एम एस 100 एम एस जो साइज़ होती है उस साइज़ में ये होनी चाहिए। फ्लावर पाउडर हम लेते हैं, तो ये हो गया हमारा फ्लावर और इधर हो गया हमारा पाउडर। सो, इसको आपको कितनी मात्रा में लेनी होगी, ये जो फार्मूलेशन है वो वन के जी के अंदर होगा, मतलब जो इंग्रेडिएंट्स होंगे वो सारे के सारे एक के जी के अंदर में होंगे। तो फ्लावर हम फ्लावर का जो ड्राई फ्लावर पाउडर है वो हम लेंगे 560 ग्राम। तो दूसरा पाउडर हमें लगेगा इसको बॉन्डिंग करने के लिए, मतलब जो अगरबत्ती और धूपबत्ती में कन्वर्ट करेंगे तो उसके लिए हमको एक गमिंग कैपेसिटी की ज़रूरत होगी, जिसे हम ज़्यादातर अगरबत्तियों में यूज़ करते हैं जोस पाउडर। तो हम ये कर लेते हैं जोस पाउडर। जो Agarbatti business से रिलेटेड जुड़े हुए लोग हैं उनको ये सारी चीज़ें आसानी से समझ में आ जाएंगी, लेकिन जो नए हैं उनको थोड़ा सा समझने में मुश्किल होगी। तो बाकी और हमारे वीडियोस हैं उसको आप देखेंगे तो सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी, क्योंकि सारे चीज़ों के लिए मैंने एक एक सेपरेट वीडियो बनाई हुई है, तो आप देखोगे तो आपको सारी चीज़ें नॉलेज हो जाएंगी। तो इसको लेना होगा हमें 170 ग्राम। उसके बाद जो हमारा अगला इंग्रेडिएंट्स होगा, अगला पाउडर जो हमें ऐड करना होगा वो है हमारा, तो ये हमारा तीसरा इंग्रेडिएंट हुआ है कूपम पाउडर। कूपम पाउडर बेसिकली ये एक फ्रेगनेंस टाइप की पाउडर है जिसमें से एक अच्छी खुशबुएं होती हैं, और ये अगर हम यूज़ करें तो इसे हमको लेना होगा 100 ग्राम। तो ये हो गया हमारा कूपम पाउडर। और उसके बाद हम अगला लेते हैं। उसके बाद जो है हमारा चौथा इंग्रेडिएंट होगा वो है हमारा सैंडलवुड पाउडर। तो ये हमारा चौथा हमने इंग्रेडिएंट लिया है सैंडलवुड पाउडर। और इसका बेसिक मीनिंग मैं आपको समझाता हूँ। जैसे कि हमारी ड्राई फ्लावर मेकिंग फॉर्मुलेशन है तो इसमें एक फ्रेगरेंस तो होनी चाहिए। तो ये जो हमारा फॉर्मुलेशन बनेगा वो सैंडलवुड अगरबत्ती से रिलेटेड बनेगा, मतलब हम ड्राई फ्लावर से सैंडलवुड अगरबत्ती बनाएंगे, चंदन अगरबत्ती जो है बनाने वाले हैं। तो ये चंदन मेकिंग का ही प्रोसेस है। और ये हमने टॉपिक जो है बनाया हुआ है ड्राई फ्लावर, मतलब सूखे फूलों से चंदन की खुशबुओं खुशबुओं वाली अगरबत्तियां जो है हम बना रहे हैं। तो ये हो गया चंदन पाउडर जो कि हमको लेना होगा 80 ग्राम। और चंदन पाउडर जो है इसमें काफ़ी सारी कैटेगरी आती है, इसका कॉन्सेंट्रेट आता है, इसका बेसिक रेड सैंडलवुड का अलग से और पाउडर आता है। तो नॉर्मल आप चंदन पाउडर या फिर रेड सैंडलवुड, लाल रक्त चंदन जो होती है पुष्पा मूवी वाली, तो वो पाउडर तो ओरिजिनल मिलती नहीं है, लेकिन वो भी आप लेके बना सकते हैं। तो ये हो गया हमारा सैंडलवुड। इसके बारे में आगे और मैं बताऊंगा, जैसे कि अलग अलग फ्रेगनेंस में अगर आपको बनाना है तो वो किस तरीके से बनेगी। फिर ये फॉर्मुलेशन हम कंप्लीट कर लेते हैं। उसके बाद हमारा पांचवा इंग्रेडिएंट्स होगा तो तो ये हम ले लिए हुए हैं राल पाउडर। और राल पाउडर जैसा कि आप जानते होंगे, तो इसके बारे में मैं कुछ बता देता हूं। तो ये भी हमको 80 ग्राम जो है लेना हुआ। बेसिकली राल पाउडर जो है एक रेजिनोट है, मतलब देखा जाए तो जैसे Loban होती है हमारी, गूगल होती है, उसी तरीके से उसी फॉर्म की ये जो है राल पाउडर होती है। इसमें एक अच्छा खुशबू होता है, एक अच्छा नोट होता है। हर एक कैटेगरी की अगरबत्ती में यूज होती है, जैसे कि Loban, चंदन, धूना या फिर मसाला अगरबत्ती या ड्राई फॉर्म की अगरबत्ती। तो काफ़ी सारे जो अगरबत्तियों में जो है राल पाउडर का यूज़ किया जाता है। और इसका हम इस फॉर्मुलेशन में ऐड इसलिए किए हैं क्योंकि ये जलने में भी काफ़ी अच्छा होता है, काफ़ी अच्छे तरीके से बर्निंग होता है। तो हमारे जो फॉर्मुलेशन है, इस फॉर्मुलेशन में जो अगरबत्ती बनाएंगे या फिर धूपबत्ती बनाएंगे तो उसमें ये जलने में मदद करेगा जो है राल पाउडर। एक अच्छा नोट भी निकल के आएगा, खुशबू जो है निकल के आएगा। तो ये हम पांचवा इंग्रेडिएंट हो गया हमारा। अब एंड में हमको उसके बाद जो है हमारा पांचवा और आखिरी इंग्रेडिएंट्स होगा वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो वो होगा हमारा कपूर, जिसे हम कैंपर बोलते हैं। तो हम कपूर ऐड करते हैं इसमें। कपूर हमको जरूरत पड़ेगी 10 ग्राम। ये भी सेम उसी तरीके से काम करेगी जैसा कि हमारा राल पाउडर काम करेगा। कपूर एक तो एक औषधिक चीज़ें हैं जो कि घर में पूजा के लिए और काफ़ी सारी चीज़ों के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। तो कपूर का ऐड करने से, कपूर हमको डालने से इसमें से एक अच्छी खुशबू निकलेगी, साथ ही साथ ये जलने में भी मदद करती है। तो अगरबत्ती या फिर धूपबत्ती जो बनेगी उसमें जलने की जो कमी है वो नहीं होगी, वो पूरी तरीके से बर्निंग होगी। तो कुछ इस तरीके से जो है हमारा फॉर्मुलेशन कंप्लीट होता है। फ्लावर पाउडर हमको लेना होगा ड्राई फॉर्म में 507 ग्राम, 560 ग्राम 60। और जोस पाउडर हमको लगेगी बॉन्डिंग कैपेसिटी के लिए 170 ग्राम। कूपम पाउडर लगेगी हमको 100 ग्राम, जो कि एक अच्छा फ्रेगनेंस होता है उसमें। सैंडलवुड पाउडर लगेगा, चंदन पाउडर बेसिकली, तो ये होगा हमारा 80 ग्राम। यही हमारा एक जो है फ्रेगनेंस होगा जिसमें से अलग अलग कैटेगरी की अगरबत्तियां बनेगी, वो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। राल पाउडर हो गया हमारा 80 ग्राम और कपूर हम यूज किए हैं 10 ग्राम। कपूर में भी काफ़ी सारे क्वालिटीज़ में अलग अलग आती हैं, तो वो अपने तरीके से आप डाल सकते हो। 10 ग्राम एवरेज 5 से 10 ग्राम आपको देना है। 10 ग्राम मैं कहूँ तो 10 ग्राम आप यूज़ कीजिए। तो ये तो हो गया हमारा चंदन बेस्ड का जो है फ्लावर बेस्ड अगरबत्ती। तो इसमें हमारा जो है चंदन बेस का अगरबत्ती बनेगी, सैंडलवुड से रिलेटेड हमारी अगरबत्ती बनेगी, मतलब चंदन फ्लेवर जिसको बोलते हैं ना, जैसे कि अलग अलग फ्लेवर्स में होते हैं चंदन, मोगरा, गुलाब, जैस्मिन, चंपा, उसी तरीके से ये जो फार्मूलेशन है वो हमारा सैंडलवुड का है। अब इसमें आपको जो है अलग अलग फ्लेवर में यूज करना है, तो आपका जो चौथा इंग्रेडिएंट्स मैंने यूज किया है जो सैंडलवुड है, खाली उसी पाउडर को आपको अलग करना है, बाकी जो मटेरियल है वो सेम रहेंगे। इस चीज को आप ध्यान रखिएगा।
तो जैसे बाय the way मैं बोलूं कि आपको बनानी होगी लोबान अगरबत्ती, तो इसमें आप सैंडलवुड की जगह में लोबान अगरबत्ती यूज़ कर सकते हो। और जैसे गूगल की अगरबत्ती बनानी हो गई तो गूगल सैंडलवुड की जगह में गूगल का जो पाउडर है वो ऐड की दीजिए, तो फिर आपकी गूगल की अगरबत्तियां बन जाएंगी। वैसे और तमाम सारे फ्रेगनेंस है, उसमें भी जो पाउडर्स हैं वो आप चेंज करते जाइए, अलग अलग फ्लेवर में ये बनते जाएगा। तो कुछ इस तरीके से ये फार्मूलेशन आपकी बनेगी और ये टोटल हमारा मटेरियल होगा वन के जी का। तो ये जो हमारा फार्मूलेशन बनेगा वो एक के जी का बनेगा और इसके ऊपर जो आपको पानी डालना है वो 650 ml आपको डालना होगा पानी। 650 ml से लेकर 700 ml तक आप यूज़ कर सकते हैं, 40 ग्राम 50 ग्राम ऊपर नीचे हो जाती हैं। और इन सारे पाउडर्स को आप अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए, चाहे आपके पास जो बर्तन है, जो भी जैसा भी आपके पास जो चीज़ें हैं उसमें अच्छे तरीके से इन जो छः आइटम मैंने बताए हुए हैं, छः इंग्रेडिएंट्स को आप मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद आप डालिए इसमें साढ़े छः सौ एम एल से लेकर सात सौ एम एल तक पानी। और उसके बाद आपको जिस फॉर्म में बनाना हो, चाहे इसे आप धूप बत्ती भी बना सकते हो और अगरबत्तियां भी आप बना सकते हो, चाहे मशीन मेड भी बनाना हो तो भी बना सकते हो और हैंडमेड अगर बनाना हो तो भी आप इसे बना सकते हो। तो कुछ इस तरीके से जो है ड्राई फ्लावर अगरबत्ती फार्मूलेशन होगा और ये काफ़ी अच्छा फार्मूलेशन है, इसकी फ्रेगनेंसेस क्वालिटीज़ काफ़ी अच्छा होगा। बेसिकली ये डिपेंड करेगा कि आप किस तरीके के मटेरियल का यूज़ कर रहे हैं। और एक अच्छा जो हमारे इन्वायरमेंट के लिए काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं, हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है, कोई भी चीज़ मैंने केमिकल लेस नहीं बताया इसमें, सारी चीज़ जो है ऑर्गेनिक पाउडर्स है। अपने यूज़ के लिए या फिर बिजनेस पर्पज़ के लिए आप इसे बना सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि ये जो फार्मूलेशन है आपको समझ में आया होगा और मिलते हैं आने वाले किसी नए फार्मूलेशन के साथ, नई वीडियो के साथ। और इसी के साथ साथ अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि इस तरीके की जो वीडियोस बनाने के लिए थोड़ी सी काफ़ी मेहनत लगती है, तो channel को आप ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लीजिए। मिलते हैं आने वाले किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।